बिहार में कंफर्म हो गया Omicron, एक साथ इतने सारे मरीजों में मिला है कोरोना का नया वेरिएंट। बता दें कि आईजीआईएमएस में बीते तीन जनवरी से कोरोना संक्रमित मरीजों के सैंपल लेकर Omicron वेरिएंट के जांच के लिए जीनोम सीक्वेंसिंग कराई जा रही है। सूत्रों के अनुसार शनिवार की रात तीन जनवरी को जांच के लिए लगाए गए 24 सैंपल में 12 की डीएनए और आरएनए मैचिंग कराई गई है। इसमें से 8 सैंपल में Omicron की पुष्टि की गई है। इसमें लगभग 45 म्यूटेशन सामने आए हैं। शेष 12 और सैंपल की जांच का कार्य रविवार को पूरा कर रिपोर्ट जारी कर दी जाएगी। बता दें कि वैसे आधिकारिक तौर पर Omicron की पुष्टि नहीं की गई है। इससे पहले राज्य में Omicron वेरिएंट की जांच की सुविधा नहीं थी। पहली बार 24 सैंपल की जांच शुरू गई है, जबकि बिहार में Covid के अब 12,000 से अधिक मामले हैं। अकेले पटना में शनिवार को 2000 से ज़्यादा नए केस मिले थे। राज्य में सभी Covid मरीजों की Omicron जांच की कोई व्यवस्था नहीं है। फिलहाल प्राथमिकता के आधार पर विदेश से आए और Omicron संक्रमित से संपर्क में आए मरीजों की जांच की जा रही है। इस तरह एक हफ्ते में 24 सैंपल की जांच आज पूरी होने की उम्मीद है। इसका सीधा मतलब है कि कुल संक्रमितों में एक बड़ी संख्या Omicron वाले को हो सकती है। बता दें कि आईजीआईएमएस के माइक्रोबायोलॉजी विभागाध्यक्ष प्रो डॉक्टर नर्मदा कुमारी, जेनेटिक विज्ञान डॉक्टर अभय कुमार सिंह के निर्देशन में वैज्ञानिकों की टीम जांच का कार्य कर रही है। बिहार में एकमात्र जेनेटिक लैब अभी आईजीएमएस में ही है। बता दें कि डॉक्टर नम्रता ने बताया कि रविवार को सभी सैंपल की रिपोर्ट आ जाएगी। इसके बाद पूरी रिपोर्ट स्वास्थ्य विभाग को भेज दी जाएगी। विदित हो कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने तीन जनवरी को आईजीआईएमएस स्थित जीनोम लैब का निरीक्षण किया था। उस वक्त 24 सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए लगाए गए थे। बता दें कि 40 से 45 म्यूटेशन सामने आए हैं। WHO के अनुसार स्पाइक प्रोटीन पर 32 से 40 वेरिएशन होने पर Omicron की पुष्टि हो जाती है। बिहार में कोरोना का कहर बहुत तेजी से बढ़ते ही जा रहा है। पिछले 24 घंटों में भी कोरोना के बहुत सारे नए मरीज मिले हैं। बता दें कि वहीं पटना में कोरोना के मामले में लगातार बढ़ते मामले को देखते हुए बिहार विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने शुक्रवार को सदन सचिवालय को 8 जनवरी से 17 जनवरी तक पूर्ण तरह से बंद करने का आदेश जारी किया है। बता दें कि संक्रमण की श्रृंखला को तोड़ने के लिए विधानसभा सचिवालय को बंद करने का निर्णय लिया गया है। साथ में उन्होंने बताया है कि विधानसभा सचिवालय बंद रहने के दौरान सभी अधिकारी अपने मोबाइल फोन ऑन रखेंगे। कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए बिहार सरकार ने नई गाइडलाइन भी जारी कर दी है। सारे स्कूलों को भी बंद कर दिया है और ऑनलाइन मोड में करने का निर्देश दे दिया है।